सापो से दोस्ती करना तो दूर की बाद, साप का नाम सुनते ही अच्छे अच्छो की हावा निकल जाती है लेकिन हर दोई का एक सिक्षक छहरीले सापो के बिना एक पल भी नहीं रह सकता यह यूवक ना सिर्फ सांपों के साथ खेलता है बलकि उन्हें गाना भी सुनाता है और जहरीले सांपों के साथ ही सोता है उत्तरपरदेश के हरदोई में एक शिक्षक को शोंक ने सांपों का दोस्त बना दिया और वह अब सांपों के सरक्षन के लिए मुहिम चला रहा है उनकी मुहिम का ही परणाम है कि हर दोई के कुछ गावों में लोग साप दिखने पर उसे मारते नहीं हैं और शैलेंदर को फोन कर बुलाते हैं। वे साप को वहाँ से पकड़ कर खुद पालता है या फिर उसे सुरक्ष स्थान पर छोड़ देता है। शैलेंदर का बच्चों को पढ़ाने के साथ साप पालने के शोंक ने उसे पूरे इलाके में चर्चित कर दिया है। तो अब जब भी गाउं परोष या इधर इबर कोई भी साप निकलता है को लोग मुझे फोन कर देते हैं। और मैं उनको अपने पास रख लिया करता हूं। मौसम जब अच्छा देखता हूं तो उन्हे वापस में छोड़ दिया करता हूं। और यह सौक अब यह समझेजे कि एक तरह से बहुत ही ज़्यादा मेरे अंदर यह आ चुका है कि कहीं पर भी अगर कोई इसका पीड़ित भी है। मुझे दवाईयां भी इसके पता चल चुकी हैं देरे देरे इसके साथ साथ में साथ में बिच्छो गिरिगट गो इसके विस्खापर कहते हैं। यह सारी चीजे भी पालते हैं क्योंकि इन सब चीजों से लोग भ्रमित होते हैं। तो एक वैग्यानिक रूप से इनको दिखाना कि इनमें कितना कद्रा होता या किस तरह से हमरे साहाग भी होते हैं। प्रिकृत को संतुलिट बनाया रखने के लिए हर जीव की अवशकता होती है। इसलिए मैं इनको संद्चित करता हूँ तक लोग भी नहीं उनका भाह छूट जाए। चाहँ डर नहीं लगता हैं। जब तक इनके ओपर कोई दाव नहीं पढ़ती है। मैं तो इनके पास लेटता हूँ, साथ में रहता हूँ, सर्दियों में अपनी रजाई में लिटा लेता हूँ। तो जब तक इनके ओपर कोई दाव नहीं होती है। दूसरी बास सबसे बड़ी चीज मैंने चीज देखिया है। अगर आप उसको फखड़ हे। तो पखड़ने के बाद में, अगर आपने लगवा कोन इसको शोफेदगी है , था है। जड़ जरर कोई डहती है। इसलिए मुझे ड़र नहीं ड़गता है। चूंकि अग़ाईं भी पताय है, मुझे। इसलिए भी भाय नहीं लगता है। लेकिन सापों को सरक्षित करने का शोक ही था कि वह मेडिकल ट्रीट्मेंट के बाद सही हो गए। इसके बाद से ये जहरीले सापों को पकड़ने में थोड़ी सापधानी जरूर बरतने लगे हैं। हर दोई से संजीब भंडारी की रिपोर्ट।